हाय फ्रेंड्स, सामान्य हिंदी की मुहावरे श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे का वर्ग में ग से शुरू होने वाले मुहावरे। पहला है गले का हार होना, जिसका अर्थ है बहुत प्यारा, जिसका वाक्य प्रयोग है लक्ष्मण राम के गले का हार थे। नेक्स्ट है गर्दन पर सवार होना, जिसका अर्थ है पीछा न छोड़ना, जिसका वाक्य प्रयोग है जब देखो तुम मेरी गर्दन पर सवार रहते हो। नेक्स्ट है गला छूटना, जिसका अर्थ है पिंड छोड़ना, जिसका वाक्य प्रयोग है उस कंजूस की दोस्ती टूट ही जाती तो गला छूटता। नेक्स्ट है गर्दन पर छुरी चलाना, जिसका अर्थ है नुकसान पहुंचाना, जिसका वाक्य प्रयोग है मुझे पता चल गया कि विरोधियों से मिलकर किस तरह मेरे गले पर छुरी चला रहे थे। नेक्स्ट है गड़े मुर्दे उखाड़ना, जिसका अर्थ है दबी हुई बात फिर से उभारना, जिसका वाक्य प्रयोग है जो हुआ सो हुआ, अब गड़े मुर्दे उखाड़ने से क्या लाभ। नेक्स्ट है गागर में सागर भरना, जिसका अर्थ है एक रंग ढंग पर न रहना, जिसका वाक्य प्रयोग है उसका क्या भरोसा, वह तो गिरगिट की तरह रंग बदलता है। नेक्स्ट है गुल खिलना, जिसका अर्थ है नई बात का भेद खुलना या विचित्र बातें होना, जिसका वाक्य प्रयोग है सुनते रहिए, देखिए अभी क्या गुल खिलेगा। नेक्स्ट है गिरगिट की तरह रंग बदलना, जिसका अर्थ है बातें बदलना, जिसका वाक्य प्रयोग है गिरगिट की तरह रंग बदलने से तुम्हारी कोई इज्जत नहीं करेगा। नेक्स्ट है गाल बजाना, जिसका अर्थ है डिंग हाँकना, जिसका वाक्य प्रयोग है जो करता है वही जानता है, गाल बजाने वाले क्या जाने। नेक्स्ट है गिन गिन कर पैर रखना, जिसका अर्थ है सुस्त चलना या हद से ज़्यादा सावधानी बरतना, जिसका वाक्य प्रयोग है माना कि थक गए हो मगर गिन गिन कर पैर क्या रख रहे हो, शाम के पहले घर पहुंचना है या नहीं। नेक्स्ट है गुस्सा पीना, जिसका अर्थ है क्रोध दबाना, जिसका वाक्य प्रयोग है गुस्सा पी कर रह गया, चाचा का वह मुंह लगाने होता तो उसकी गत बना छोड़ता। नेक्स्ट है गूलर का फूल होना, जिसका अर्थ है लापता होना, जिसका वाक्य प्रयोग है वह तो ऐसा गूलर का फूल हो गया है कि उसके बारे में कुछ कहना मुश्किल है। नेक्स्ट है गुदड़ी का लाल, जिसका अर्थ है गरीब के घर में गुणवान का उत्पन्न होना, जिसका वाक्य प्रयोग है अपने वंश में प्रेमचंद सचमुच गुदड़ी के लाल थे। नेक्स्ट है गा, गांठ में बांधना, जिसका अर्थ है खूब याद रखना, जिसका वाक्य प्रयोग है यह बात गांठ में बांध लो, तंदुरुस्ती रही तो सब रहेगा। नेक्स्ट है गुड़ गोबर करना, जिसका अर्थ है बनाया काम बिगाड़ना, जिसका वाक्य प्रयोग है वीरू ने जरा सा बोलकर सब गुड़ गोबर कर दिया। नेक्स्ट है गुरु घंटाल, जिसका अर्थ है दुष्टों का नेता या सरदार, जिसका वाक्य प्रयोग है अरे भाई मोनू तो गुरु घंटाल है, उससे बचकर रहना।
नेक्स्ट है, गंगा नहाना, जिसका अर्थ है अपना कर्तव्य पूरा करके निश्चिंत होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, रमेश अपने बेटी की शादी करके गंगा नहा गए। नेक्स्ट है, गच्चा खाना, जिसका अर्थ है धोखा खाना, इसका वाक्य प्रयोग है, रामू गच्चा खा गया वरना उसका कारोबार चला जाता। नेक्स्ट है, गजब ढाना, जिसका अर्थ है कमाल करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, लता मंगेशकर ने तो गायकी में गजब ढा दिया है। नेक्स्ट है, गज भर की छाती होना, जिसका अर्थ है अत्यधिक साहसी होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, उसकी गज भर की छाती है तभी तो अकेले ने ही चार चार आतंकवादियों को मार मार दिया। नेक्स्ट है, गढ़ फतेह करना, जिसका अर्थ है कठिन काम करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, आईएएस पास करके शंकर ने सचमुच गढ़ फतेह कर लिया। नेक्स्ट है, गधा बनाना, जिसका अर्थ है मूर्ख बनाना, जिसका वाक्य प्रयोग है, अप्रैल फूल डे वाले दिन मैंने रामू को खूब गधा बनाया। नेक्स्ट है, गधे को बाप बनाना, जिसका अर्थ है काम निकालने के लिए मूर्ख की खुशामद करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, रामू गधे को बाप बनाना अच्छी तरह जानता है। नेक्स्ट है, गर्दन ऐंठी रहना, जिसका अर्थ है घमंड या अकड़ में रहना, जिसका वाक्य प्रयोग है, सरकारी नौकरी लगने के बाद तो उसकी गर्दन ऐंठी ही रहती है। नेक्स्ट है, गर्दन फंसना, जिसका अर्थ है झंझट या परेशानी में फंसना, जिसका वाक्य प्रयोग है, उसे रुपया उधार देकर मेरी तो गर्दन फंस गई है। नेक्स्ट है, गर्म होना, जिसका अर्थ है क्रोधित होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, अंजू की दादी जरा जरा सी बात पर गर्म हो जाती है। नेक्स्ट है, गला काटना, जिसका अर्थ है किसी की ठगना, जिसका वाक्य प्रयोग है, कल अध्यापक ने बताया कि किसी का गला काटना बुरी बात है। नेक्स्ट है, गला पकड़ना, जिसका अर्थ है किसी को जिम्मेदार ठहराना, जिसका वाक्य प्रयोग है, गलती चाहे किसी की हो, पिताजी मेरा ही गला पकड़ते हैं। नेक्स्ट है, गला फंसाना, जिसका अर्थ है मुसीबत में फंसाना, जिसका वाक्य प्रयोग है, अपराध उसने किया है और गला मेरा फंसा दिया है, बहुत चतुर है वो। नेक्स्ट है, गला फाड़ना, जिसका अर्थ है जोर से चिल्लाना, इसका वाक्य प्रयोग है, राजू कब से गला फाड़ रहा है कि चाय पिला दो पर कोई सुनता ही नहीं। नेक्स्ट है, गले पड़ना, जिसका अर्थ है पीछे पड़ना, इसका वाक्य प्रयोग है, मैंने उसे एक बार पैसे उधार क्या दे दिए, वह तो गले ही पड़ गया। नेक्स्ट है, गले पर छुरी चलाना, जिसका अर्थ है अत्यधिक हानि पहुंचाना, इसका वाक्य प्रयोग है, उसने मुझे नौकरी से बेदखल करा के मेरे गले पर छुरी चला दी। नेक्स्ट है, गले न उतरना, जिसका अर्थ है पसंद नहीं आना, इसका वाक्य प्रयोग है, मुझे उसका काम गले ही उतरता, वह हर काम उल्टा करता है। नेक्स्ट है, गांठ का पूरा आँख का अंधा, जिसका अर्थ है धनी और किंतु मूर्ख व्यक्ति, जिसका वाक्य प्रयोग है, सेठ जी गांठ के पूरे आँख के अंधे हैं, तभी रामू का कहना मानकर अनाड़ी मोहन को नौकरी पर रख लिया है। नेक्स्ट है, गाजर मूली समझना, जिसका अर्थ है तुच्छ समझना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मोहन ने कहा कि उसे कोई गाजर मूली न समझे, वह बहुत कुछ कर सकता है। नेक्स्ट है, गाढ़ी कमाई, जिसका अर्थ है मेहनत की कमाई, इसका वाक्य प्रयोग है, ये मेरी गाढ़ी कमाई है, अंधाधुंध खर्च मत करो। नेक्स्ट है, गाढ़े दिन, जिसका अर्थ है संकट का समय, इसका वाक्य प्रयोग है, रमेश गाढ़े दिनों में भी खुश रहता है। नेक्स्ट है, गाल फुलाना, जिसका अर्थ है रूठना, जिसका वाक्य प्रयोग है, अंशु सुबह से ही गाल फुलाकर बैठी हुई है। नेक्स्ट है, गुजर जाना, जिसका अर्थ है मर जाना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मेरे दादाजी तो एक साल पहले ही गुजर गए और तुम आज पूछ रहे हो। नेक्स्ट है, गुल खिलाना, जिसका अर्थ है बखेड़ा खड़ा करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, ये लड़का जरूर कोई गुल खिला कर आया है तभी चुप बैठा है। नेक्स्ट है, गुलछर्रे उड़ाना, जिसका अर्थ है मौज मस्ती करना, इसका वाक्य प्रयोग है, मित्र परीक्षाएँ नज़दीक हैं और तुम गुलछर्रे उड़ा रहे हो। नेक्स्ट है, गूँगे का गुड़, जिसका अर्थ है वर्णनातीत, अर्थात जिसका वर्णन न किया जा सके, इसका वाक्य प्रयोग है, दादाजी कहते हैं कि ईश्वर के ध्यान में जो आनंद मिलता है वह तो गूँगे का गुड़ है। नेक्स्ट है, गोता मारना, जिसका अर्थ है गाय गायब या अनुपस्थित होना, इसका वाक्य प्रयोग है, अरे मित्र तुमने दो दिन कहाँ गोता मारा, नजर नहीं आए। नेक्स्ट है, गोली मारना, जिसका अर्थ है त्याग देना या ठुकरा देना, इसका वाक्य प्रयोग है, रंजीत ने कहा कि बस को गोली मारो, हम तो पैदल जाएँगे। नेक्स्ट है, गाँव का यार, जिसका अर्थ है मतलब का साथी, जिसका वाक्य प्रयोग है, रमेश तो गाँव का यार है, वो बेमतलब तुम्हारा काम नहीं करेगा। नेक्स्ट है, गोद भरना, जिसका अर्थ है संतान होना, विवाह से पूर्व कन्या के आंचल में नारियल आदि सामान देकर विवाह पक्का करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, सुरेश की बहन का गोद भर गई है, अब अगले माह शादी होनी है। नेक्स्ट है, गोद लेना का अर्थ है दत्तक बनाना या अपना पुत्र न होने पर किसी बच्चे को विधिवत अपना पुत्र बनाना, जिसका वाक्य प्रयोग है, महिमा दीदी के जब कोई संतान नहीं हुई तो उन्होंने एक बच्चा गोद लिया। नेक्स्ट है, गोद सुनी होना, जिसका अर्थ है संतानहीन होना, जिसका वाक्य प्रयोग है, जब तुम्हारी गोद सुनी है तो किसी बच्चे को गोद क्यों नहीं ले लेते। नेक्स्ट है, गोबर गणेश, जिसका अर्थ है मूर्ख, जिसका वाक्य प्रयोग है, वह तो एकदम गोबर गणेश है, उसकी समझ में कुछ नहीं आता। नेक्स्ट है, गोलमाल करना, जिसका अर्थ है काम बिगाड़ना या गड़बड़ करना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मुंशी जी ने सेठ जी का सारे हिसाब किताब का गोलमाल कर दिया।
नेक्स्ट है गंगा जली उठाना, जिसका अर्थ है हाथ में गंगा जल से भरा पात्र लेकर शपथ पूर्वक कहना, जिसका वाक्य प्रयोग है, मैंने गंगा जल जली उठा ली तो भी उसे मेरी बात पर यकीन नहीं हुआ। नेक्स्ट है गाल बजाना, जिसका अर्थ है डिंग मारना। नेक्स्ट है काल के गाल में जाना, जिसका अर्थ है मृत्यु के मुख में पड़ना। नेक्स्ट है गंगा लाभ होना, जिसका अर्थ है मर जाना। नेक्स्ट है गीदड़ भभकी, जिसका अर्थ है मन में डरते हुए भी ऊपर से दिखावटी क्रोध करना। नेक्स्ट है गुड़ियों का खेल, जिसका अर्थ है सहज काम। नेक्स्ट है गताल खाते में जाना, जिसका अर्थ है नष्ट होना। नेक्स्ट है गाढ़े में पड़ना, जिसका अर्थ है संकट में पड़ना। नेक्स्ट है गोटी लाल होना, जिसका अर्थ है लाभ होना। नेक्स्ट है गड़ा खोदना, जिसका अर्थ है हानि पहुँचाने का उपाय करना। नेक्स्ट है गूलर का कीड़ा, जिसका अर्थ है सीमित दायरे में भटकना। फ्रेंड्स, आज के लिए सिर्फ इतना ही।